नमस्कार विद्यार्थियों राजिकियस नातकोत्तर महाविद्याले देवली के यूट्यूब चैनल पर आपका पुनह स्वागत है हमारे आज के कालांश का पठन पाठन का विशय है रीतिकाल के सुप्रसिद्ध कवी देव द्वारावी रचित जीवन सार सुधा नामक का व्यांश का भागतीन इस का व्यांश के भागतीन के अंतरकत जो पध्यांश चुना गया है वह आपको आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा आईए सरोप्रथम हम इस का व्यांश का सैस्वर वाचन करते हैं यह कवित चंद में रचित है एवं सर्वथा सैस्वर वाचन के योग्य पध्यांश है ऐसो जो हो जान तो की जै है तू विशे के संग ऐरे मन मेरे हाथ पाओ तेरे तू रतो आजू लोहों कत नर नाहर की नाहि सुनी नेहसो नेहारी हेरी वदन नेहारतो चलान न देतो देव चंचल अचल करी चाबुक चिताबनीनी मारी मुह मोरतो भारो प्रेम पाथर न गारो दे गरे सो बांधी राधावर वीरद के वारिध में भूरतो ये था पध्यांश का ख्रमा कीजिए पध्यांश का सैस्वरवाचन आईए अब इस पध्यांश के कुछ कठिन शब्दों का अर्थ जान लिया जाए विशय शब्द का अर्थ है सांसारिक विशय वासनाए कत का अर्थ है कितने नर नाहर का अर्थ है राजा निहार तो शब्द आया है देखता रहता के अर्थ में अचल का अर्थ है स्थिर चिताब नीनी का अर्थ है चेतावनिया बारिधी शब्द वारिधी का तदभव है और इसका अर्थ समुद्र वैसागर होता है इसके प्रसंग पर दृष्टिपात करते हैं और उसमें सम्मंधित उससे सम्मंधित तीन बातें जानते हैं आप जानते हैं इसका व्यांश के पद्यांश के कवी है देव का व्यांश का सीरशक अत्वागरंथ के नाम के आगे हम लिख सकते हैं जीवन सार सुधा इसका व्यास से उद्रत है संदर्भ में हम लिख सकते हैं कि कवी मन को सांसारिक विशय वासनाओं से दूर रखने की चेतावनी देते हुए श्री कृष्ण के प्रती अपनी अनन्य भक्तिवय आस्था प्रदर्शित कर रहा है ये इसका प्रसंग हो गया आएए अब इस पद्ध्यांश का अर्थ वे भावार्थ जान लेते हैं ऐसो जो हो जान तो कि जेहे तु विशय के संग एरे मन मेरे हाथ पाऊं तेरे तूर तो कवी अपने मन को सांसारिक विशय वासनाओं से दूर रहने की चेतावनी देता हुआ नम्रता पूर्वक वर्णन कर रहा है और स्रीकृष्ण के प्रती अपनी अनन्य भक्तिवय आस्था को प्रदर्शित कर रहा है और ये करते हुए कह रहा है कि अरे मेरे मन यदि मुझे ऐसा ग्यात होता कि तू सांसारिक विशय वासनाओं के पीछे दौड़ेगा तो मैं तेरे हाथ पाउं तोड़ देता क्योंकि दौड़ने का कारिय पैरों से किया जाता है हाथों से भी किया जाता है हाथ गती देते हैं पैर उसको गती बेंजमीन से जोड़े रहकर तेजी से गती करते हैं तो कभी मन की विशेवासनाओं के पीछे दोडने की प्रवरत्ती को प्रतिबंधित करने के लिए कह रहा है कि अरे मेरे मन यदि मुझे ऐसा ग्यात होता कि तू सांसारिक विशेवासनाओं के पीछे दोडेगा तो मैं तेरे हाथ पाउं तोड़ देता जिससे तू दोड चल फिर नहीं सकता और ऐसा क्यों कह रहा है कि आजू लोहों कत नर नहर की नहीं सुनी नेह सो निहार हेरी बदन निहार तू कि तेरी विशय वासनाओं के कारण मुझे आज तक नहीं जाने कितने राजाओं के सामने गिर गिराना पड़ा मैं आज तक स्वाभिमान पूर्ण जीवन जीता आ रहा था और इसी स्वाभिमान की रक्षार्थ मैंने कभी भी किसी राजा की कोई भी बात नहीं सुनी किन्तु आज तेरे कारण ने सिर्फ मुझे उनका इंकार सुनना पड़ता है बलकि तेरे कारण ही मैं बड़े प्रेम से उनका मुख ताकता रहता हूँ अनुने विने करता रहता हूँ ताकि तेरी इच्छाओं को पूर्ण किया जा सके आगे कवी कहते हैं कि अरे मेरे मन यदि मुझे पहले से ग्यात होता तो मैं तुझे इस प्रकार चंचल ही नहीं होने देता मैं तुझे अचल कर देता इस्थिर कर लेता तथा चेतावनी रूपी चाबुक मार मार कर रूप अकलंकार का प्रवेश हो गया है चेतावनी रूपी चाबुक मार मार कर तुझे स्थिर कर देता जड़ कर देता निश्चिष्ट कर देता तथा तेरी प्रवरत्ती जो सांसारिक्ता की है वो सांसारिक्ता की तरफ से मोड कर इश्वर की तरफ कर देता तेरा मुख मोड कर इश्वर भक्ती की ओर कर देता और क्या करता कि मैं डंके की चोट पर या नगाडे की चोट पर या सरे आम घोशना करके तेरे गले में श्री कृष्ण के प्रेम रूपी भारी पाथर को पुना है रूपा कलंकार श्री कृष्ण के प्रेम रूपी भारी पत्थर को बांद देता और तुझे राधा के प्रियतम कृष्ण के यश रूपी सागर में डूबो देता कितना सुन्दर बिम्ब चित्र खीचा है कवी ने कि वे प्रेम रूपी पत्थर बांद था मन के गले में क्यों क्योंकि जल में डूबोने के लिए कुछ भार सनलग न करना आवश्यक होता है और जल भी कैसा है? राधा के प्रियतम स्ट्रिकृष्ण का यश रूपी सागर का जल अत्यंत सुन्दर कलपना अत्यंत सुन्दर वरनन तो कवी कह रहा है कि यश रूपी सागर में डूबे देता अर्थार्थ तुझे इश्वर की भक्ती इश्वर के प्रती आस्था इश्वर के प्रती प्रेम निष्ठा के रस्मे निमगन कर देता ये था इसका भावा अर्थवे भावा अर्थ आईए इससे सम्मंदित भावपक्ष वकलापक्ष प्रद्रिश्टिपात करते हैं लिख सकते हैं कि कवी ने आत्म परिशकार के लिए मन की कमजोरियों का उलेख किया है और कवी मन को सुधार कर स्री कृष्ण की भक्ती में दूब जाना चाहता है रितिकाल प्राया है भक्ती संबंधी रचनाओं के लिए बहुत कम प्रसिद्ध है शंगार परक रचनाओं आधिक्वी हैं किन्तु कुछ कवी हैं जिनोंने बहुत अच्छा प्रियास किया है प्रकारांतर से भक्ती से संबंधी रचनाओं लिखने में देव उनमें से एक है अलंकार विद्यमान है चंद के नाम पर हम लिख सकते हैं कि कवित्त चंद है जिसकी यती गती सुन्दर होती है और चंद में पदमेत्रिवे नाद सुन्दर भी शलागनिय है प्रशन से है आज का ग्रहकार अंकित करने का समय है ग्रहकार ये साधारन सा है कि पद्यावतरण में प्रियुक्त चंद वे अलंकारों का नामों लिख कीजिए आपको चंद का नाम लिखना है और जो एक अधिक अलंकार इस पध्यांश में आए हैं उनका नाम लिखना है आज के कालांश के लिए बस इतना ही आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद